नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बिहार में सभी स्कूल कॉलेज बंद। बिहार में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए नीतीश कुमार सरकार ने राज्य में 5 से 12 अप्रैल तक सभी स्कूल कॉलेजों को बंद करने का आदेश दे दिया है। इसके साथ ही राज्य में सभी तरह के सार्वजनिक कार्यक्रमों पर भी पाबंदी लगा दी गई है। सरकारी आदेश के अनुसार राज्य में एक हफ्ता के लिए सभी शैक्षणिक संस्थानों को बंद करने का आदेश दिया गया है। बता दें, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा शनिवार को कोरोना की समीक्षा के बाद निर्देश दिया गया था कि आपदा प्रबंधन समूह राज्य के शैक्षणिक संस्थानों को बंद रखने पर विचार करे। पारा शिक्षकों का पारा गरम। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने 15 से 19 मार्च तक विधानसभा का घेराव करने वाले सभी पारा शिक्षकों के एक एक दिन का मानदेय काट लिया है। बता दें, घेराव कार्यक्रम में शामिल होने के लिए आकस्मिक अवकाश लेने वाले सभी पारा शिक्षकों को मार्च के मानदेय का भुगतान एक दिन का मानदेय काट कर किया गया। इधर एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने एक दिन का मानदेय काटने का कड़ा विरोध किया है। मोर्चा के नेता संजय दुबे ने कहा कि पारा शिक्षक एक दिन का आकस्मिक अवकाश लेकर अपने मांगों के समर्थन में विधानसभा घेराव करने रांची पहुंचे थे। ऐसे में एक दिन का मानदेय काट लेना गलत है। झारखंड में फिर से बंद हो सकते हैं स्कूल। कोरोना वायरस संक्रमण का सबसे अधिक प्रभाव बच्चों की शिक्षा पर पड़ा है। बता दें, खासकर सरकारी स्कूलों के बच्चे अधिक प्रभावित हुए हैं। एक साल से अधिक समय से स्कूल बंद है। ऑनलाइन कक्षाओं का लाभ इन स्कूलों के बच्चों को नहीं मिल पा रहा है। पिछले कुछ माह से ऊपरी कक्षाओं के लिए स्कूल खोलने की अनुमति तो मिली है, लेकिन कोरोना संक्रमण के भय के कारण बच्चों की उपस्थिति काफ़ी कम रही है। बता दें, संक्रमण बढ़ने के कारण ऊपरी कक्षाओं के लिए भी स्कूल फिर से बंद करने की संभावना बढ़ गई है। जैक दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। बता दें, मैट्रिक और इंटरमीडिएट की मुख्य परीक्षा चार मई से शुरू होगी। यह दो पाली में होगी। यह परीक्षा इक्कीस मई तक चलेगी। पहली पाली में मैट्रिक की परीक्षा, जबकि दूसरी पाली में इंटरमीडिएट की होगी। बता दें, कोरोना संक्रमण और बच्चों की पढ़ाई पर असर को देखते हुए सिलेबस में कटौती की जा चुकी है। स्कूल के प्राचार्य इसे जैक की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। झारखंड में हर तरफ होगी चकाचक सड़कें, इक्कीस परियोजनाओं का उद्घाटन। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने शनिवार के दिन को ऐतिहासिक करार देते हुए कहा कि राज्यवासियों को इक्कीस सड़क परियोजनाओं की सौगात मिली है। उन्होंने उम्मीद जताई कि बेहतर सड़कों के निर्माण से विकास कार्यों में तेजी आएगी। झारखंड में खनिज संपदाओं की ट्रांसपोर्टिंग सड़क मार्ग से ज़्यादा होती है, अतः यहाँ गुणवत्तापूर्ण सड़क होना आवश्यक है। वे शनिवार को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से राज्य में पैंतीस सौ पचास करोड़ रुपए की लागत से कुल पाँच सौ उनचालीस किलोमीटर लंबी इक्कीस सड़क परियोजनाओं का लोकार्पण तथा शिलान्यास कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे।
साइबर क्रिमिनल अपना रहे नया तरीका। साइबर क्रिमिनल इन दिनों नए नए तरीके से लोगों को ठगी का शिकार बना रहे हैं। बता दें, साइबर क्रिमिनल लोगों के बैंक में रखे पैसे को उड़ाने के लिए बैंक खाता को हैक कर उस राशि को एफडी में कन्वर्ट कर रहे हैं। बता दें, इस दौरान एफडी करने के बाद खाता धारक से ओटीपी मांग कर खाते से रुपए उड़ा रहे हैं। इस मामले को लेकर रांची पुलिस ने शनिवार को पोस्टर जारी करते हुए अलर्ट जारी किया है। इसमें ठगी के तरीके और बचाव के उपाय बताए गए हैं। बता दें, रांची पुलिस ने लोगों को साइबर क्रिमिनल के चंगुल में फंसने से बचने के लिए पोस्टर जारी की है। झारखंड में शिक्षकों ने नहीं लिया टीका तो देना होगा कारण। राज्य में 45 बरस से अधिक उम्र के शिक्षक व शैक्षणिक कार्य से जुड़े सभी नियमित व संविदा कर्मियों के टीकाकरण को लेकर दिशा निर्देश जारी किया गया है। बता दें, प्राथमिक शिक्षा निदेशक भुवनेश प्रताप सिंह ने इस संबंध में सभी क्षेत्रीय उप शिक्षा निदेशक, जिला शिक्षा पदाधिकारी व जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र भेजा है। इसमें टीका नहीं लेने वाले शिक्षकों की संख्या और टीका नहीं लेने के कारण के बारे में भी जानकारी देने को कहा गया है। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में 6 अप्रैल को आपदा प्रबंधन की बैठक। राज्य सरकार कोरोना संक्रमण पर लगातार पैनी नजर रख रही है। बता दें, मुख्यमंत्री hemant soren स्वयं इस पर नजर रख रहे हैं तथा प्रतिदिन स्वास्थ्य तथा आपदा प्रबंधन विभाग के पदाधिकारियों से विमर्श कर रहे हैं। हाल के दिनों में संक्रमण तेजी बढ़ने से एक बार फिर कुछ सीमाओं तक प्रतिबंध लगाने को लेकर अगले सप्ताह समीक्षा हो सकती है। कयास लगाया जा रहा है कि पार्क, सिनेमा के अलावा विभिन्न कार्यक्रमों में कुछ सीमाओं तक प्रतिबंध लगाया जा सकता है। झारखंड की ग्राम पंचायतों में आज से टीकाकरण का विशेष अभियान। राज्य में कोरोना टीकाकरण का दूसरा विशेष अभियान रविवार से शुरू होगा। बता दें, आठ दिनों के इस अभियान में प्रतिदिन डेढ़ लाख लोगों के टीकाकरण का लक्ष्य रखा गया है। बता दें, चार चरणों में यह अभियान क्रमशः चार से पाँच अप्रैल, सात से आठ अप्रैल, दस से ग्यारह अप्रैल तथा तेरह से चौदह अप्रैल तक चलाया जाएगा। इस बीच सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के अवसर पर अधिक से अधिक लोगों का टीकाकरण कराया जाएगा। झारखंड में आठ सौ तिहत्तर नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से चार सौ बहत्तर, बोकारो उनतीस, चतरा चार, देवघर आठ, धनबाद छब्बीस, dumka तेईस, पूर्वी सिंहभूम एक सौ एक, गिरिडीह चार, गोड्डा ग्यारह, गुमला बीस, हजारीबाग बत्तीस, जामताड़ा इक्कीस, खूंटी तेरह, कोडरमा चौदह, लातेहार सात, लोहरदगा छः, पाकुड़ अठारह, पलामू तीन, रामगढ़ बीस, साहिबगंज ग्यारह, सरायकेला पाँच, सिमडेगा नौ, पश्चिमी सिंहभूम से सोलह मरीज मिले हैं। बता दें, झारखंड में सात की मौत हुई है, जो रांची से तीन, बोकारो से एक, चतरा से एक, धनबाद से एक, जमशेदपुर से एक मरीज की मौत हुई है। बता दें, झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार एक सौ बाईस है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या चार हज़ार छः सौ तेरह है। भारत में बानवे हज़ार नौ सौ चौरानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख चौंसठ हज़ार छः सौ पचपन है, वहीं कुल एक्टिव केस छः लाख सतासी हज़ार चार सौ तैंतीस है।
सरहुल को लेकर 5 अप्रैल को मोराबादी में बैठक। सरहुल पूजा की तैयारी को लेकर मोराबादी कुसुम बिहार में कोर कमेटी की बैठक शनिवार को हुई। आयोजन Jharkhand आदिवासी संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने की। अध्यक्षता करते हुए डॉक्टर कर्मा उरांव ने कहा कि सरहुल शोभा यात्रा की तैयारी को लेकर 5 अप्रैल को मोराबादी तेतर टोली बरियातू में सभी आदिवासी संगठनों की संयुक्त बैठक होगी। उन्होंने कहा कि सरहुल शोभा यात्रा निकालने के निर्णय नहीं बदलेगा। आदिवासी अपनी परंपरा संस्कृति बचाने के लिए शोभा यात्रा में शामिल होंगे। किसान आंदोलन को धारा देने उन्नीस को रांची आएँगे राकेश टिकैत। कृषि कानूनों के खिलाफ राष्ट्रव्यापी आंदोलन की अगुवाई कर रहे भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत 19 अप्रैल को रांची आएँगे। वे दोपहर में रांची के बुद्धिजीवियों और नागरिक समाज के प्रतिनिधियों के साथ संवाद करेंगे। इसका आयोजन प्रेस क्लब में किया गया है। बता दें, टिकैत के साथ वामपंथी किसान नेता दर्शन पाल और हन्ना मुल्ला भी राकेश टिकैत के साथ आ रहे हैं। मधुपुर चुनाव को लेकर एसपी ने की बैठक। देवघर पुलिस अधीक्षक अश्विनी कुमार सिन्हा की अगुवाई में मधुपुर विधानसभा उपचुनाव को लेकर पुलिस पदाधिकारियों की एक बैठक पुलिस अधीक्षक कार्यालय में हुई। बैठक में पुलिस उपाधीक्षक सह अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी देवघर मंगल सिंह जामुदा, पुलिस उपाधीक्षक साइबर अपराध नेहा बाला, अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी उपस्थित हुए। आईडी हमले में तीन पुलिसकर्मियों के शहीद होने की जांच। भाकपा माओवादी के खिलाफ एनआईए का शिकंजा कस रहा है। बता दें, चाईबासा जिले के टोकलो थाना क्षेत्र स्थित लांजी जंगल में भाकपा माओवादी के द्वारा आईडी विस्फोट में तीन जवान शहीद हो गए थे। इस मामले की जांच राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने टेक ओवर कर ली है। बता दें, मामले में एक करोड़ के इनामी माओवादी भाकपा केंद्रीय समिति सदस्य पतिराम मांझी उर्फ अनल समेत तैंतीस नक्सलियों को नामजद आरोपी बनाया गया है। इस मामले की जांच की जिम्मेवारी एनआईए के डीएसपी रैंक के अधिकारी को दी गई है। संक्रमण को देखते हुए एयरपोर्ट प्रशासन अलर्ट। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट प्रशासन ने कोरोना महामारी के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए एहतियात के तौर पर सख्ती बढ़ाई है। बता दें, इसको देखते हुए टर्मिनल भवन में बिना मास्क के प्रवेश पर पूर्णतः पाबंदी लगा दी गई है। साथ ही भौतिक डिस्प्ले के माध्यम से कोरोना के लिए निर्देशों का प्रदर्शन अधिक से अधिक किया जा रहा है। कॉल सेंटर कर्मी 24 घंटे के अंदर संक्रमित से करे संपर्क। कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए गठित विभिन्न कोषांगों के कार्यों की समीक्षा शनिवार को डीसी छवि रंजन ने की। बता दें, इस दौरान डीसी ने कॉल सेंटर सेल की समीक्षा करते हुए कहा कि 24 घंटे के अंदर कॉल सेंटर के कर्मी संक्रमित व्यक्ति से संपर्क करे, संपर्क कर उसे जिला प्रशासन के गाइडलाइन की जानकारी दे। डीसी ने कहा कि पिछले 10 दिनों में आए पॉजिटिव मामलों में कितने लोगों से संपर्क स्थापित हुआ, इसकी रिपोर्ट दे। धन्यवाद।